नमस्कार, आज हम बात करेंगे, नया टॉपिक लेंगे एक तो, और दूसरा आपके जो लास्ट वीडियो में कमेंट्स आए थे उसके बारे में। तो लास्ट वीडियो में आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स मेंशन किए, लगभग 115 के आसपास कमेंट्स अभी तक आ चुके हैं। और मेरी आप लोगों से थोड़ा सा एक रिक्वेस्ट ये थी कि कमेंट्स के साथ साथ वीडियो को लाइक भी कर दिया किए, क्योंकि आप लाइक करना शायद भूल गए, तो लाइक कम थे, कमेंट्स ज़्यादा थे। तो लाइक कमेंट शेयर ये करा कीजिए। कारण क्या है कि मेरा प्रयास ये है कि आप ईजीएस्ट वे में astrology को समझ सकें कि how it works in our daily life, क्योंकि वी आर नथिंग, हमारे हाथ में कुछ नहीं है, all thing is plan by the planet. तो यहाँ पर जब आप अपने वर्षफल को और लगन कुंडली दोनों को समझ जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि जब सब कुछ पहले से तय है और इस साल ये होने वाला है तो फिर हमारे हाथ में रहा क्या रहा है चीज़ों को समझना और ठीक करना, क्योंकि सब चीज़ें ईश्वर ने प्लान करी है, मगर astrology भी ईश्वर की ही बनाई हुई चीज़ है, तो उसको समझने का हम प्रयास कर सकते हैं। और यहाँ पर जो काफ़ी ज़्यादा एक कंक्लूजन है वो आपके सामने रखा जा रहा है, यानी कई बुक्स का जो एक कंक्लूजन है वो आपके सामने है। तो आप अगर astrology को सीखना चाहते हैं तो हजारों बुक्स पढ़ लीजिएगा, मगर समझ में नहीं आएगी, कंफ्यूजन भरा रहेगा, क्योंकि डेली लोगों से बात होती है तो वो कंफ्यूज बहुत रहते हैं, सर इसको देखना उसको देखना है, एग्जैक्टली क्या करना है पता नहीं है। सिंपल सा गेम है, हमारी कुंडली में केवल नाइन प्लैनेट हैं, केवल नाइन प्लैनेट हैं। उन नाइन प्लैनेट को समझना है, किसका प्लेसमेंट कैसा है, कौन से अच्छे हैं कौन से खराब हैं, खराब हैं तो उनको ठीक कैसे करना है, क्या काम करने हैं जीवन में, क्या काम नहीं करने हैं। क्योंकि होता यह है कि जिस व्यक्ति को जो काम नहीं करने होते वही काम वो व्यक्ति जीवन भर करता रहता है, और उसके जीवन में परेशानी का कारण भी यही चीजें होती हैं, मगर हमें पता ही नहीं होता। गलती आपकी भी नहीं है, पर हमें पता ही नहीं होता। तो यहाँ पर जितनी पिछली वीडियो हमने बनाई है मून के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं, यानी कि सभी नाइन प्लैनेट्स के बारे में पहले बात कर चुके हैं, वो डिफरेंट तरीके से की थी, एग्जैक्टली lalkitab की लैंग्वेज के अकॉर्डिंग। अभी जो बात कर रहे हैं इसके अंदर lalkitab और वैदिक दोनों को कंबाइन करके मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। और जब आप इन चीजों को अपने या अपनी फैमिली के चार्ट के अकॉर्डिंग चेक करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट मैच करती दिखाई देगी, क्योंकि जब आप इन बातों को समझ जाएंगे तो उससे फायदा क्या है। astrology को सीखने समझने का फायदा यह है कि इतनी डिटेल में आप किसी भी एस्ट्रोलॉजर से कंसल्टेशन ले लें, कोई भी नहीं बता पाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक प्लैनेट्स के बारे में आपको आधा आधा घंटा बताया जा रहा है। तो एक एस्ट्रोलॉजर तो सिंपली आपको बताएगा कि आपको ये काम करना है, ये नहीं करना है, ये रेमेडीज फॉलो कीजिए, चीज़ें ठीक हो जाएंगी। मगर आपको समझना क्या है कि भाई ठीक है, आपकी खुद की कुंडली भी है, आपके बच्चों की कुंडली भी है, पेरेंट्स की भी है, किसकी हर एक की लाइफ में कुछ ना कुछ समस्या तो चलने वाली है।
ये तो तय है कि कुछ ना कुछ समस्या अप्स एंड डाउन चलते रहते हैं, ये एक ज़िंदगी का नियम है। तो हमें चीज़ों को ठीक कैसे करना है उसके लिए astrology को सीखना समझना जरूरी है। हम moon first house, moon second house पिछले दो तीन वीडियो में बात करी, आज थर्ड हाउस के बारे में बात करेंगे। मून का टॉपिक इसलिए स्टार्ट किया, मून ट्वेल्व हाउस लेके जाएंगे इसलिए स्टार्ट किया क्योंकि moon is the most important planet in our life. Fourth house कालपुरुष कुंडली के हिसाब से चार नंबर की राशि, इस घर के मालिक और स्वामी चंद्रमा है। चंद्रमा क्या है? प्रॉस्पेरिटी है, हैप्पीनेस है, हमारी आ, सुख है, क्योंकि फोर्थ हाउस क्या है? हमारे सुखों का। तो जीवन में सुखों की प्राप्ति कैसे होगी वो फोर्थ हाउस को देखना पड़ेगा। फोर्थ हाउस कैसे देखा जाएगा उसके लिए मून को कंसिडर करना पड़ेगा, क्योंकि सिंपल सा रूल है, फोर्थ हाउस अगर खाली है तब भी मून को देखना पड़ेगा। फोर्थ हाउस में अगर कोई प्लैनेट प्लेस्ड है तो उसका रिजल्ट आपको कैसे मिलेगा? कुंडली में चंद्रमा की स्थिति को देखना पड़ेगा। चंद्रमा अगर कुंडली में मजबूत पोजीशन में स्ट्रांग है, अच्छी कंडीशन में है, तो फोर्थ हाउस में बैठा प्लैनेट भी अपने अच्छे रिजल्ट अवश्य देगा। चंद्रमा खराब तो फोर्थ हाउस के प्लैनेट के रिजल्ट भी खराब होंगे। तो मून इतना ज्यादा पावरफुल प्लैनेट है, लिक्विड कैश है, तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, हर एक को कैश की चिंता लगी रहती है। आपको एक चीज बता दें, वर्ष फल के अकॉर्डिंग जब जब मून अच्छे अच्छे हाउसेस में आएगा वो साल डेफिनेटली, और अगर वो ठीक स्थिति में हो, और ठीक स्थिति कैसे चेक करेंगे, जैसा अभी आपको बताया जाएगा सिंपल कैसे कि अगर Moon3rdhouse में है, लास्ट वीडियो में हमने इसी तरह बात करी थी कि सबसे पहले रिजल्ट, कि अगर पर्टिकुलर कोई प्लेनेट किसी हाउस में है तो उसके रिजल्ट क्या मिलेंगे। सेकंड, गुड और बैड के रूल, यानी कि गुड और बैड के कुछ स्पेसिफिक रूल, यानी कि ये प्लेनेट आपका जहां बैठा है उसका प्लेसमेंट अच्छा है मगर वहां पर वो शुभ स्थिति में है या नहीं है, तो उसके लिए आपको कुछ रूल बताए जाएंगे। खराब स्थिति में है तो उसके लिए भी रूल, तो आप एट ए ग्लांस चेक कर पाएंगे। अब ये रूल जो है आप दोनों जगह अप्लाई करेंगे, लगन कुंडली और वर्षफल। वर्षफल के अंदर भी सिंपल सा चार्ट खोलिए, आपने देखिए तेईस चौबीस चल रहा है, चौबीस पच्चीस चल रहा है, जो भी है आपका, उसमें देखिए मून का प्लेसमेंट कहाँ आ रहा है, पैसे की स्थिति चेक करनी हो या आपका वर्षफल स्टार्ट होने वाला है तो you can understand कि अभी इस साल किस तरह की चीजें होने वाली हैं। सबसे इंपॉर्टेंट कि astrology को सीखने समझने का फायदा क्या है। फायदा यह है कि जब हमारे जीवन में थोड़ी सी भी परेशानी आती है तो हम लोग बड़े पजल हो जाते हैं और सोचते हैं कि अरे अब पूरी लाइफ कैसे कटेगी। मगर इस बात को समझना है कि वो परेशानी कितने दिन की है। तो सारा गेम किसका है? वर्षफल का। वर्षफल आपका स्टार्ट हुआ, परेशानी आ गई, अब हमें समझ नहीं आया कि परेशानी क्यों आई। किसी को ये काम करने के लिए मना किया तो उसने वही काम कर लिया, लाइफ के अंदर लॉट्स ऑफ ट्रबल स्टार्ट हो गए। अब वो परेशान है कि इतना अच्छा खासा काम धंधा था, सारी चीजें चल रही थी, मगर परेशानी क्यों आ गई? पर एक छोटा सी गलती कर ली, उसकी वजह से परेशानी आ गई।
तो हमें इस बात को समझना है कि भैया वर्षफल से पहले वर्षफल को चेक कर लें, इस साल ये काम नहीं करने, ये काम करने हैं, बैड प्लैनेट कौन से, उसकी रेमेडी परफॉर्म कर लेनी। रेमेडी आर वेरी इजी, आप इजीली कर सकते हैं, there is no problem to perform the remedy. तो हमें केवल ये समझना है कि चीज़ों को मैनेज कैसे करना है, और सबसे इंपॉर्टेंट ये कि आप आने वाले इवेंट को समझकर उसके अकॉर्डिंग अपनी लाइफ को प्लान कर सकते हैं कि इस साल ये हेल्थ इशू आएंगे, मेरे आएंगे या घर में किसी के आएंगे, इस साल ये होगा वो होगा, तो वो सब चीज़ें समझ जाएंगे तो आपका मैनेजमेंट इजी हो जाएगा। सबसे आप मेंटली प्रिपेयर हो जाएंगे, पजल नहीं होंगे। आपको ये पता होगा कि आपका ये साल बहुत अच्छा पैसा रहने वाला है, अगले साल समस्या रहने वाली है, तो मुझे इसको कैसे मैनेज करके चलना है। अगले साल के लिए रेमेडी टाइमली स्टार्ट कर लेनी है और कुछ बैलेंस करके रखना है ताकि चीज़ें ज़्यादा डिस्टर्ब ना करें। तो आज हमने किन किन टॉपिक पे बात करनी है, रिजल्ट, गुड और बैड पोजीशन, सिम्टम्स, यानी कि प्लेनेट जब इस हाउस में होगा तो उसके क्या सिम्टम्स हमारी लाइफ में देखने को मिलेंगे, प्रिकॉशन उस प्लेनेट को अच्छा रखने के लिए, अब अच्छा है तो और अच्छा रखने के लिए, खराब है तो खराब को ठीक रखने के लिए precaution. Precaution is the more than effective than remedy, क्योंकि रेमेडी तो बाद की चीज है, सबसे पहले क्या काम नहीं करने, that is important. अब एक प्लेनेट कहना है कि आपने ये काम नहीं करने, अब वो ही काम आपने कर लिए। जैसे आपके फादर ने कहा कि आपको वो फलानी जगह खराब है, वहां पे खेलने नहीं जाना, वहां पे गलत बच्चे खेलते हैं, हो सकता है लड़ाई झगड़ा हो जाए, that is precaution. अब आपने फादर का कहना नहीं माना, वहां खेलने चले गए, वहां पे लड़ाई झगड़ा हो गया, किसी ने आपकी पिटाई कर दी, आपको चोट पहुंचा दी। उसके बाद क्या होगा, फादर आपके लिए रेमेडी करेंगे, यानी कि आपका ट्रीटमेंट कराएंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या होगा, प्रिकॉशन की ये काम नहीं करने, then फिर रेमेडी करनी है। तो हम इन्हीं सभी पॉइंट्स पे बात करेंगे। अब सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट हाउस सेकंड हाउस की बात कर चुके हैं। आपको ये पता होना चाहिए, जो लोग फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, किसी भी प्लैनेट का सबसे पहले प्लेसमेंट चेक किया जाता है कि उसके कुंडली में हाउसेस कौन-कौन से अच्छे हैं। चंद्रमा की बात चल रही है तो एक बार बता देते हैं कि first house, second house, third house, fourth house, fifth house, ये चंद्रमा के अच्छे घर हैं। सिक्स्थ हाउस में चंद्रमा खराब रिजल्ट देते हैं। आठवें के चंद्रमा अच्छा नहीं माना गया है, टेंथ हाउस का अच्छा नहीं माना गया है, इलेवेंथ हाउस का और ट्वेल्थ हाउस का। यानी कि first, second, third, fourth, fifth और सेवेंथ और ninth, that is excellent placement of moon. तो हमें ये देखना है कि हमारे मून का प्लेसमेंट वर्षफल हो या बर्थ चार्ट हो, कहाँ पे है। बर्थ चार्ट में है तो जिंदगी भर दुखी करने वाला है, वर्षफल में है तो उस साल करने वाला है। तो लगन कुंडली के अनुसार या वर्षफल के अनुसार मून अगर थर्ड हाउस में है, that is excellent placement. Third house किसका है, कालपुरुष कुंडली की हम बात करते हैं तो थर्ड हाउस है मरकरी का।
Mercury is the enemy of moon, but the third house is controlled by the Mars. Mars के द्वारा कंट्रोल किया जाता है क्योंकि साहस पराक्रम का हाउस है, इसलिए इसलिए नॉर्मली हमें क्या पता है कि कोई प्लैनेट अगर अपनी राशि में है या अपने घर में है तो शुभ परिणाम देगा। बट आपको बता दें कि Mercury third house is very very bad. Mercury third house is very very bad. Mercury का टॉपिक आएगा तो आप समझ जाएंगे कि कितना बैड है और किस तरह से बैड है। शॉर्ट में बता देते हैं, मरकरी थर्ड हाउस में तो जातक की बहन, बेटी, बुआ जीवन भर किसी न किसी कारण दुखी रहती हैं, या तो शादी नहीं होती या there is problem in married life, sometime you can see कि एज ए विडो। तो इतना ज्यादा खराब। अब आप कहेंगे कि यार अपनी राशि में है, अपने हाउस में है, क्यों खराब है मरकरी यहां पर? Because this house is controlled by Mars. Mars is the enemy of Mercury. Mercury जब वहां के आके बैठ जाएगा तो मार्स उसको खराब कर देगा, इसलिए रिजल्ट यहाँ खराब हो जाएंगे। तो हमें यह समझना है कालपुरुष कुंडली को। जब कालपुरुष कुंडली को समझ लेते हैं उसके बाद प्लेनेट कितना अच्छा है कितना खराब है इसको समझने के लिए हम वैदिक को भी अप्लाई कर देंगे। कैसे अप्लाई कर देंगे? अब जैसे यहाँ पर कालपुरुष कुंडली के हिसाब से मून अगर थर्ड हाउस में प्लेस्ड है तो नेचुरली वो अच्छा माना गया है क्योंकि मार्स का घर है और मार्स जो है वो मून का फ्रेंड है। तो अपने मित्र के घर में चंद्रमा शुभ परिणाम देंगे, स्ट्रांग पोजीशन में होंगे। रूल क्या है? तीसरे घर में जब चंद्रमा होंगे तो मंगल कुंडली में कहीं भी हो मंगल को वो अच्छा कर देंगे। मार्स क्या है? Mars is career. क्यों है? क्योंकि मार्स टेंथ हाउस के अंदर उच्च का होता है, क्योंकि कालपुरुष कुंडली के हिसाब से दस नंबर की राशि टेंथ हाउस में आती है। यहाँ पर मार्स मंगल उच्च के होते हैं। कुंडली में अगर मंगल आपका अच्छी पोजीशन में है तो जातक नौकरी के अंदर ज्यादा सफल होगा। बुध अगर अच्छी पोजीशन में है तो व्यापार के अंदर सफल होगा। बुध खराब है, मंगल अच्छा है तो नौकरी में जाइए। मंगल खराब है थोड़ा और बुध अच्छा है तो बिजनेस में जाइए। तो आपको फिर किस टाइप की जाना है वो अलग चीजें हैं। तो यहाँ पर चंद्रमा का प्लेसमेंट इसलिए भी अच्छा हो जाता है क्योंकि चंद्रमा तीसरे घर का मंगल को कुंडली में अच्छा कर देता है। नॉर्मली अब कुंडली में मंगल खराब रिजल्ट नहीं देगा। सेकंड, अब यहां रिजल्ट क्या देगा? Excellent placement, good for education, wealth and property. क्योंकि मून क्या है? एजुकेशन है। मून क्या है? हमारा वेल्थ है। मून क्या है? हमारी प्रॉपर्टी है। प्रॉपर्टी की अगर दिक्कत चल रही है कुंडली में चंद्रमा को चेक कीजिए। एजुकेशन प्रॉब्लम चल रही है चंद्रमा को चेक कीजिए। पैसे की दिक्कत है चंद्रमा को चेक कीजिए। वाहन सुख देखना है चंद्रमा को चेक कीजिए, शुक्र को चेक कीजिए। तो आपको ये समझना है कि जो प्लैनेट जिन चीजों का कारक है वो जितना स्ट्रांग होगा उतनी ज्यादा अच्छे लेवल की चीजें उसको प्राप्त होगी और उनका सुख प्राप्त होगा।
Good for education, wealth and property, support from brother. अब मार्स क्या है भाई, अगर चंद्रमा यहाँ पर अच्छी पोजीशन में हुआ, अब अच्छी और खराब पोजीशन की भी बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट में, अगर अच्छी पोजीशन में हुआ तो हमारे रिलेटिव्स और ब्रदर्स के साथ अच्छे रिलेशन, उनसे हमें सपोर्ट अवश्य मिलेगा। इंटेलिजेंट, फोकस्ड, ऐसे लोग काफी ज्यादा इंटेलिजेंट और अपने काम के प्रति फोकस्ड होते हैं। लॉन्ग लाइफ, लंबी आयु, कुंडली में बुध अगर अच्छा हो तो जातक की आयु को कहा गया कि कम से कम 80 वर्ष अवश्य होगी। That is another thing. अब यहाँ पर बात करते हैं कि चंद्रमा अगर तीसरे घर में है तो अगर शुभ है तो शुभ के रूल क्या हैं। तो रूल फॉर गुड, 9 और 11 खाली, अगर इलेवेंथ हाउस और नाइन्थ हाउस खाली है तो नॉर्मली चंद्रमा यहाँ पर शुभ माना जाएगा, नंबर एक। दूसरा, Mars become good, Venus good. अब चंद्रमा अगर यहाँ पर शुभ स्थिति में हुआ तो कुंडली में मंगल भी शुभ हो जाएगा और शुक्र भी अपने खराब रिजल्ट नहीं देगा, अच्छी पोजीशन में आ जाएगा। तीसरा, Jupiter nine, Mercury five, Jupiter ninth में हो, मरकरी 5 में हो, बुध 5 में हो, तो यहाँ पर ये कुंडली में एक राजयोग बन जाएगा। अब ये सारे रूल जो आपको बता रहा हूं, ये अगर आपके लगन कुंडली में है, that means कि ये राजयोग आपको पूरी लॉन्ग लाइफ अच्छे रिजल्ट देगा। अब अगर ये वर्षफल में आ रहा है तो वो साल आपके लिए बहुत अच्छा जाने वाला है। जिन चीजों की हम बात कर रहे हैं उसके रिजल्ट आपको अच्छे मिलेंगे। मार मून अगर खराब हो जाएगा तो ये सारी चीजें जो हमने पॉजिटिव बात करी थी इसके अपोजिट रिजल्ट, यानी कि सपोर्ट फ्रॉम ब्रदर, इसका उल्टा क्या हो गया, इंसल्ट फ्रॉम ब्रदर। इंटेलिजेंट, इसका क्या उल्टा हो जाएगा, थोड़ा सा डरपोक टाइप का, कम समझदार, एजुकेशन में प्रॉब्लम, वेल्थ में प्रॉब्लम, यानी कि जो पॉजिटिव है उसके जस्ट अपोजिट रिजल्ट हमें देखने को मिलेंगे। मार्स फोर्थ हाउस, चंद्रमा 3, मंगल 4, एक्सीलेंट प्लेसमेंट, क्योंकि यहां पर एक्सचेंज हो जाएगा। मंगल चंद्रमा के घर में आ गया, चंद्रमा मंगल के कारक भाव में चला गया, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो यहां पर ये एक प्रकार का राजयोग बन जाएगा। Good for vehicle, good for property, good for everything. Mercury eleventh also good placement. Bad, अब बैड रूल क्या है, केतु 11 या 12, केतु 11 में हो या 12 में हो, ऐसे में ये आपको पहले ही बताया था कई बार, केतु इलेवेंथ हाउस चंद्रमा कुंडली में कहीं भी उसको वो खराब कर देगा, क्योंकि केतु इलेवेंथ हाउस क्या है, लॉट्स ऑफ एक्सपेंसेस, बहुत खर्चे कराएगा। अब खर्चा होगा तो क्या जाएगा जेब से, कैश जाएगा। कैश क्या है, मून है, तो चंद्रमा को कुंडली में कमजोर कर देगा, जातक के पास पैसा टिकेगा नहीं, सब खर्च हो जाएगा, यानी कि जेब में पैसा रहता नहीं है, इनका आता है और खर्च हो जाता है।
Ketu twelve same apply, moon bad. Enemy in fourth house. अब यहाँ पर कोई भी शत्रु ग्रह फोर्थ हाउस में बैठेगा तो चंद्रमा को कमजोर करेगा, मगर चंद्रमा अगर खुद यहाँ पर स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है, स्ट्रॉन्ग पोजीशन में कैसे, जैसे इनमें से कोई रूल बता दिए तो यहाँ पर ज्यादा खराब रिजल्ट नहीं मिलेंगे। उल्टा फोर्थ हाउस में जो बैठा एनिमी प्लैनेट भी है वो भी कहीं ना कहीं आपको पॉजिटिव रिजल्ट ही देगा। मरकरी कुंडली के अंदर अगर अच्छा है, क्योंकि मरकरी के हाउस में बैठा हुआ है, तो एक रूल ये भी है कि कोई भी प्लैनेट जब किसी हाउस में बैठा हो तो उस घर के मालिक और कारक दोनों स्ट्रॉन्ग पोजीशन में हो तो वहां बैठा प्लैनेट हमेशा अच्छा रिजल्ट देगा। तो मरकरी कुंडली के अंदर अगर अच्छे प्लेसमेंट में है, अच्छी जगह बैठा है, तो यहाँ पर चंद्रमा निश्चित तौर पर आपको शुभ परिणाम देगा। अब जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो कहेंगे अरे इतने सारे रूल कैसे चेक करें। आपको सिंपल देखना है चंद्रमा कहाँ बैठा है, तीसरे घर में बैठा है, that is okay. भाई फिफ्टी परसेंट प्लेसमेंट तो अच्छा है, अब वो खराब हो रहा है अच्छा हो रहा है तो उसको हम ठीक कर सकते हैं। हमें नहीं आता देखना कि कौन सा कहाँ बैठा है, मरकरी कहाँ बैठा है और ये कहाँ बैठा है वो कहाँ बैठा है। प्लेसमेंट चेक कर लीजिए, प्लेसमेंट थर्ड हाउस में है, that is okay. करना क्या है इसकी बात करेंगे अभी प्रिकॉशन और रेमेडी वाले पार्ट में बात करते हैं सिम्टम्स की। अब तीसरे घर में चंद्रमा जब होगा तो सिम्टम्स क्या होंगे? सिम्टम्स ये होंगे कि ऐसे जातक के घर के पास हमेशा कोई ना कोई स्कूल देखने को अवश्य मिलेगा। नॉर्मली तो बहुत पास होता है, वैसे 500 मीटर के डिस्टेंस के अंदर कोई ना कोई स्कूल मिल जाएगा जहां भी ये लोग लंबे समय तक रहेंगे। कोल्ड एंड कफ के इशू थोड़ा जातक को परेशान करते अवश्य हैं। भाई बहन रिश्तेदारों के साथ थोड़ा सा वैचारिक मतभेद देखने को अवश्य मिलते हैं। ये सारे के सारे सिम्टम्स हैं चंद्रमा तीसरे घर के। साहस की कमी, थोड़ा सा क्रेज जो है वो कम होता है इनके अंदर, और मदर को नसों से संबंधित समस्या, क्योंकि नस क्या है, मरकरी है। मरकरी के हाउस में जब चंद्रमा बैठेंगे, चंद्रमा क्या है, मदर के कारक, और बुध क्या है, नसों का कारक, बोथ आर एनिमी, तो कहीं ना कहीं तो इफेक्ट देगा, तो मदर को नसों से संबंधित बीमारी देगा। तो ये सिम्टम्स आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। तो जो लोग बहुत सिंपलेस्ट वे में सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, सिंपल देखें प्लेसमेंट कहाँ है, सिम्टम्स क्या हैं और ठीक कैसे रखना है, बस सिंपल। इन तीन चीजों को अप्लाई कर लीजिए, एंजॉय कीजिए। सीखना चाहते हैं तो बाकी सब चीजों को सीखें, नोट्स बनाएं। पहले मून के बारे में जो बात करी है हमने, मून ट्वेल्व हाउसेस के, वहां पे जाकर जो रूल बताए हैं उन रूल को भी नोट कर लें। आपका एक कंप्लीट चैप्टर तैयार हो गया Moon3rdhouse का। नाइन प्लेनेट के तैयार करने हैं, नाइन प्लैनेट्स के आपको रूल तैयार करने हैं। एक मोटा सा रजिस्टर बनाएं, एक पेज पे लिखें मून फर्स्ट हाउस, तीन चार पेज छोड़ दें। ये वाली वीडियो देख लें, इससे पहले वाली वीडियो देख लें मून फर्स्ट हाउस की, दोनों को कंबाइन करके आपके नोट्स तैयार हो गए। ये आपका एक ऑथेंटिक वो तैयार हो गया। तो वहां पे सब कुछ आ जाएगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है, प्रिकॉशन, रेमेडी, सब कुछ, एवरीथिंग इन वन प्लेटफॉर्म।
बात करते हैं प्रिकॉशन और रेमेडी प्रिकॉशन और रेमेडी की बात करते हैं। देखिए, मून जब 3rd house में होता है तो यहाँ पर हमें मरकरी को ठीक रखना होता है। मरकरी क्या है? दुर्गा माँ। तो दुर्गा माँ की पूजा उपासना यानी कि दुर्गा चालीसा का या दुर्गा सप्तशती का डेली पाठ करना काफी ज्यादा लाभ देता है। अगर बर्थ चार्ट में है तो इनको जीवन भर दुर्गा चालीसा का पाठ अवश्य करना चाहिए। दूसरा, ऐसे जातक को कभी अपनी बिटिया लड़की के पैसों का इस्तेमाल जीवन में नहीं करना चाहिए, किसी भी परिस्थिति हो, उससे चंद्रमा और ज्यादा खराब होगा। चौथा, ऐसे जातक को छोटी कन्याओं की हमेशा सेवा करना, उनको आपका मीठी चीजें, गिफ्ट इत्यादि देना काफी ज्यादा जीवन में तरक्की देगा। घर में चांदी का घोड़ा, एक चांदी का छोटा सा घोड़ा as a show piece silver का आप रखते हैं तो ये आपको काफी ज्यादा शुभ परिणाम देगा, चंद्रमा को मजबूत करेगा। और साथ ही ऐसे जातक को अपने भाइयों के साथ भी अच्छे रिलेशन बना के रखने चाहिए। जितने अच्छे रिलेशन मेंटेन करेगा उतना ज्यादा मंगल अच्छा होगा, क्योंकि मंगल क्या है? भाई के कारक। तो भाई और बुध क्या है? बहन। तो भाई बहनों से रिलेशन अच्छे मेंटेन करके रखें, ये पैसा कमाने की ट्रिक है। तो उनसे रिलेशन अच्छे रखें, हेल्दी रखें। बहन बेटी जब भी घर पे हैं उनको कुछ ना कुछ मीठा देकर घर से विदा करें। तो इन सब चीजों को जब हम अपनी लाइफ में अप्लाई कर लेते हैं तो आपके बर्थ चार्ट में या वर्षफल में, वर्षफल में आएगा तो क्या करना है, सिंपल सा काम करना है। छोटी कन्या 10 साल से कम उम्र कन्याओं को स्क्वायर शेप व्हाइट रंग की बर्फी डोनेट कर देनी है। ऐसा हर मंडे करें या जितने मंडे करेंगे उतना अच्छा रहेगा, उतना ज्यादा आपका कैश का फ्लो बढ़ेगा। तो अब हमें एक बात तो समझ में आ गई कि चंद्रमा अगर तीसरे घर में है तो अच्छा कैसे, कब है, खराब कैसे है, उसको ठीक कैसे रखना है, मगर ये कितनी स्ट्रांग पोजीशन में है उसको अब जब हम वैदिक के अकॉर्डिंग चीजों को अप्लाई करते हैं तो सिर्फ आपने देखना है कि आपके बर्थ चार्ट में चंद्रमा यहाँ पर कौन सी राशि में है, यानी कि 1 से 12 नंबर तक जो राशि है उनमें कौन सी राशि में है। अगर अपने मित्र ग्रह की राशि में है, मित्र ग्रह कौन से हैं आपका? मंगल, बृहस्पति, सूर्य, इनकी राशि में है, एक्सीलेंट प्लेसमेंट। इसके अपोजिट एनिमी ग्रह की राशि में है तो यहाँ पर चंद्रमा का फल खराब जरूर होगा, कमजोर जरूर होगा, तो उसको ठीक रखना अत्यंत आवश्यक हो जाएगा ऐसी कंडीशन में, क्योंकि सिम्टम्स आपको बताई दिए हैं कि चंद्रमा अगर अच्छा होगा तो भाई बहनों से सपोर्ट रहेगा, खराब होगा तो उनसे रिलेशन खराब कर देगा। तो हमें देखना नहीं भी आता तब भी हम सिम्टम्स के बिहाफ पर किसी प्लांट की पोजीशन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। एजुकेशन में प्रॉब्लम है, पैसे की दिक्कत है, भैया चंद्रमा चेक कर लो कुंडली में कहाँ पे है।
बर्थ चार्ट में चेक कर लो, कुछ रूल बर्थ चार्ट के अकॉर्डिंग फॉलो कर लो और रेमेडीज अकॉर्डिंग टू वर्षफल कर लो, चंद्रमा ठीक हो जाएगा। तो जो भी खराब है और नौ के नौ को ठीक कर लोगे, जब लगातार ठीक करना शुरू करोगे तो आपको कुछ ही समय के अंदर बहुत आश्चर्यजनक रिजल्ट अपनी लाइफ में देखने को मिलेंगे। तो आज आपने इसको देखा। अब बात करते हैं एक दो चार्ट के बारे में, एक दो चार्ट ले लेते हैं और उसके बाद फिर रेमेडीज प्रिकॉशन वगैरह के बारे में बात करते हैं। अब पिछले जो कमेंट्स आए थे उसमें हमने एक चार्ट लिया है, रतनदीप करके नाम है उनका। रतनदीप जी की डिटेल है तेईस मा तेईस मई सन बहत्तर, दस बजकर चालीस मिनट लिखा है इन्होंने। तो हम दस बजकर चालीस मिनट का मतलब है सुबह के दस बजकर चालीस मिनट, लखनऊ जन्म स्थान है। ये इनकी लगन कुंडली है, ये इनका वर्षफल है। अब लगन कुंडली के अनुसार इनके केतु फर्स्ट हाउस में है, चंद्रमा तीसरे घर में, बृहस्पति छठे घर में, Rahu seventh house, Mercury tenth house, Surya और शनि इलेवेंथ हाउस, मंगल और शुक्र इनके ट्वेल्थ हाउस में। तो यहाँ पर इनके बर्थ चार्ट में कहाँ क्या समस्या है इसको समझना होगा। नंबर एक, ऐसे जातक, अब देखिए जो बातें मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ ये सारी की सारी बातें आप इजीली चेक करते हैं, कर सकते हैं। आपने केतु फर्स्ट हाउस की वीडियो में जाके चेक करना है, वहां पर डिटेल में मिल जाएगी। ऐसे जातक स्वभाव से थोड़ा जिद्दी होते हैं, गुस्से वाले, अपनी जिद के कारण जीवन में ये नुकसान अवश्य उठाते हैं। दूसरा, ऐसे जातक के माथे या सर पर कोई ना कोई चोट अवश्य लगती है, आईब्रो के आसपास या माथे पर कोई निशान भी देखने को मिल जाता है। ऐसे जातक का जहां जन्म स्थान होता है, अब लखनऊ में जहां इनका जन्म हुआ होगा वो जो इनका पैतृक घर था वहां पर ये टिके नहीं होंगे, साल छह महीने के अंदर ही उस स्थान को छोड़ दिया होगा। उस घर की स्थिति भी नॉर्मली ठीक नहीं रहती जहां पर इनका जन्म स्थान होता है, वो समय के साथ खराब हो जाता है, बिक जाता है, जैसे भी हो, रहता नहीं है। ऐसे जातक के घर के पास कोई ना कोई स्कूल हमेशा अवश्य मिलेगा। ऐसे जातक के मदर को नसों से संबंधित शिकायत भी अवश्य देखने को मिलेगी। ऐसे जातक के फैमिली में किसी न किसी को हार्ट अटैक डेफिनेटली आएगा, मोस्टली चांस रहते हैं फादर या दादाजी को। और ऐसे जातक को बार बार काम बदलने की आदत, काम में स्टेबिलिटी नहीं रहती है। ऐसे जातक कि जीवन में एक बार पब्लिकली बदनामगी अवश्य होती है, कारण कुछ भी हो। ऐसे जातक ऐसे जातक स्वभाव क्योंकि गुस्से वाला, पिता के साथ वैचारिक मतभेद और पति पत्नी में भी लड़ाई झगड़े की स्थिति का सामना ऐसे जातक को करना पड़ता है। मैरिड लाइफ में भी ट्रबल रहती है। दूसरा, ऐसे जातक की पत्नी या खुद दोनों में से किसी एक के आफ्टर मैरिज कोई ना कोई हेल्थ इशू भी लगे रहते हैं। अब ये सारी की सारी समस्या, इसके साथ ही कुंडली में हालांकि दो विवाह के योग भी बने हुए हैं, अब वो डिपेंड करता है कि अभी क्या स्थिति है क्या नहीं है। तो यहाँ पर मैरिड लाइफ में मगर समस्या अवश्य रहती है। ऐसे जातक अपना कैरियर जॉब से स्टार्ट करते हैं and finally shift into the business. जीवन में लास्ट में करेंगे बिजनेस ही। व्यापार ये किसी प्रकार का करे उससे इनको लाभ अवश्य होता है, मगर इनको मदिरा मांस का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। नॉर्मली ऐसे लोग मदिरा मांस का सेवन करने वाले होते हैं, मगर इनको करना बिल्कुल नहीं चाहिए। ऐसे जातक म्यूजिक सुनना काफी पसंद करते हैं, ups and down in career लगे रहते हैं। ऐसे जातक आप प्रेडिक्शन बहुत सारी दे सकते हैं, एक चार्ट पर एक घंटा बोलते रहो तो भी कम है। चलिए खैर बात करते हैं कि इनको ठीक क्या करना है, क्योंकि इन्होंने अपना प्रश्न भी वहां पे लिखा नहीं है। मैंने आपको बार बार कहा है कि एक तो टाइम जो मेंशन करें वो एएम या पीएम प्रॉपर मेंशन करें, अपना नाम, proper date of birth, time, जन्म स्थान, पर्टिकुलर क्वेश्चन क्या है वो अवश्य मेंशन करें। वो मेंशन नहीं है तो हम जनरल बता देते हैं इनको क्या करना है। देखिए लगन कुंडली के अनुसार इनको दुर्गा चालीसा का पाठ नियमित रूप से करना चाहिए। दूसरा, इनको अपने लेफ्ट हैंड की लिटिल फिंगर में एक गोल्ड की रिंग अवश्य पहन के रखनी चाहिए। तीसरा, मदिरा मांस का सेवन बिल्कुल ना करें। और चौथा, लाल रंग का रुमाल ये हमेशा अपने पास रखें। तो ये मेन मेन रेमेडीज है, इसको इन्हें अवश्य ही फॉलो करें। एक सिल्वर का स्क्वायर पीस भी अपनी जेब में रखें जिसके कॉर्नर बिल्कुल शार्प होने चाहिए। माथे पर हल्दी या केसर का तिलक नियमित रूप से लगाएं। ये कार्य आजीवन भर फॉलो करने हैं। बात करते हैं मेन रेमेडी की, क्योंकि मेन रेमेडी वर्षफल के अनुसार की जाएगी। बृहस्पति कुंडली में काफी ज्यादा खराब पोजीशन में है, तो यहाँ पर इसकी रेमेडी हर साल वर्षफल के अकॉर्डिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि ये क्या है, बृहस्पति हमारी किस्मत, किस्मत ही खराब, जीवन में स्ट्रगल। मई 23 से लेकर मई 24 तक इनका वर्षफल रहने वाला है। इस साल के लिए इनको क्या रेमेडी है? नंबर एक, किसी से कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम गिफ्ट नहीं लेना है। दूसरा, किसी देवी के दरबार की यात्रा नहीं करनी है। मोस्टली जब नहीं करनी होती उस साल करी अवश्य जाती है। घर में मंदिर का स्थान बिल्कुल भी चेंज नहीं करना, उससे किसी प्रकार की कोई छेड़खानी नहीं करनी। तीसरा, किसी हिरन को भुने हुए चने पचास रुपए के खिला दें। चौथा, अपने घर के नॉर्थ ईस्ट में एक मिट्टी का घड़ा पानी भरकर किसी स्टूल पे पीला कपड़ा बिछाकर स्थापित करें। डेली उसका पानी चेंज करते रहें, फ्रेश वाटर भर के रखें। ये सारे का सारे काम मई 24 तक ही करने हैं। साथ ही इस वर्ष किसी प्रकार की लेदर की चीज किसी से गिफ्ट नहीं लेनी है। इस वर्ष इनको जूते इत्यादि नहीं खरीदने चाहिए थे। और नॉर्मली होता क्या है कि जातक खरीद अवश्य लेता है, तो ये कार्य लगातार करें। इन कार्यों को करने से निश्चित तौर पर इनको लाभ होगा और शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे। तो बात करते हैं नेक्स्ट की। नेक्स्ट चार्ट हमने अर्पित जी का लिया है। <clears throat> अर्पित जी ने आठ दस बार कमेंट जो है वो रिपीट कर करके डाल दिए, तो शायद ज़्यादा समस्या होगी। तो अर्पित जी की डिटेल है बीस जुलाई सन 2001। अर्पित जी ने कमेंट भी सही तरीके से किया है, प्रॉपर सब डिटेल दी है, साथ ही अपना क्वेश्चन भी पुटअप किया है ताकि स्पेसिफिक आंसर भी दिया जा सके। हालांकि जो रेमेडी बताई जाएगी वो ओवरऑल गेन के लिए बताई जाएगी, मगर फिर भी क्वेश्चन अगर हो तो ज़्यादा ठीक रहता है। तो डिटेल है अर्पित जी की 20 जुलाई सन 2001 दस बजकर दस मिनट सुबह के अमृतसर पंजाब। इनकी ये लगन कुंडली, लगन कुंडली है, ये वर्षफल है। लगन कुंडली के अनुसार जो है यहाँ पर नॉर्मली ऐसे जातक स्वभाव से जरा गुस्से वाले ज़्यादा होते हैं और इनकी एजुकेशन भी कई बार 17 से 18 वर्ष की आयु के आसपास कोई ना कोई समस्या अवश्य आती है, ब्रेक आता है। डॉग बाइटिंग, कुत्ते के काटने के योग कुंडलियाँ बने हुए हैं। तो वर्षफल के अनुसार जब भी यहाँ पर केतु इनके पांचवें घर में मूव करेगा तो डॉग काट सकता है, इनको अलर्ट रहना चाहिए। दूसरा, मैरिड लाइफ में थोड़ा सा इनका समस्या रहती है, पति पत्नी में लड़ाई झगड़े की स्थिति, लाइफ पार्टनर जो है वो थोड़ा सा आफ्टर मैरिज हेल्दी हो जाते हैं because the Venus and Saturn place together in tenth house and the Mars aspecting from the fourth house, that is not good. Family में किसी न किसी को कैंसर की या लंबी बीमारी, कोर्ट केस की स्थिति का सामना करना पड़ेगा। दो मैरिज के योग भी कुंडली में यहाँ पर बने हैं, तो मैरिड लाइफ में थोड़ा सा समस्या अवश्य है। बी केयरफुल और अपनी रेमेडी करते रहिए ताकि बचाव होता रहे। चौथा, मदर को नसों से संबंधित कोई ना कोई शिकायत अवश्य देखने को मिलेगी, कॉन्फिडेंस की कमी। तो यहाँ पर अर्पित जी आपको कुछ रेमेडीज लगातार फॉलो करनी चाहिए, आपको क्या सभी को करनी चाहिए। अब अपने चार्ट को ठीक कैसे करना, देखिए हमारी जो लगन कुंडली होती है वो मैंने आपको बताया कि एक बिल्डिंग हमने तैयार करनी है, उस बिल्डिंग को हम कितना बड़ा बना सकते हैं, अपने जीवन को कितना बड़ा कर सकते हैं, उसके लिए मकान की नींव, बिल्डिंग की नींव जितनी मजबूत होगी उतनी बड़ी बिल्डिंग हम बना पाएंगे। अब बिल्डिंग की नींव क्या है, हमारी लगन कुंडली। ऊपर जो फ्लोर बन रहे हैं वो किससे बनेंगे, वर्षफल से। तो वर्षफल भी तभी चलेगा साथ में जब साथ में इसको भी स्ट्रॉन्ग करके चलेंगे। तो एग्जैक्टली डिटेल में ना जाके आपको क्या काम करने हैं फॉर लगन कुंडली आजीवन। नंबर एक, माथे पर केसर का तिलक, केसर का तिलक that is very important. माथे पर केसर का तिलक नियमित रूप से लगाएं। माथे पर, दोनों कानों पर, गले पे जो कंठ है वहां पर, नाभि पर, हाथ धोकर जीभा पर, इस विधि से लगातार लगाना है। गले में कोई ना कोई गोल्ड की चैन अवश्य पहन के रखनी है। तीसरा, जो सफाई कर्मचारी आते हैं कूड़ा उठाने वाले, उनको 20, 25, 30 रुपए सिक्कों के रूप में हमेशा देते रहने हैं। एक सिल्वर का square piece one inch by one inch आपको पहन के रखना है, या अपनी पॉकेट में या पर्स में रखना है। कॉर्नर्स के शार्प होने चाहिए। और आप अपने लेफ्ट ईयर में गोल्ड की वायर अवश्य पहने या गोल्ड का कोई स्टड अवश्य पहने। ये कार्य आपको लगातार फॉलो करने हैं। बात करते हैं मेन रेमेडी की। मेन रेमेडी के अकॉर्डिंग क्या करना है, नंबर एक, आपने किसी स्वीपर को बुधवार या शनिवार के दिन एक काले रंग का छाता और चार बूंदी के लड्डू डोनेट कर देने हैं। दूसरा, इस वर्ष हरे रंग का कपड़ा कोई भी ना खरीदना है, ना पहनना है, ना इस्तेमाल करना है, हरे रंग की चीजों से दूर रहना है। तीसरा, आपने किसी हिरन को पचास रुपए के भुने हुए चने अवश्य खिलाने हैं। चौथा, आपने रात के समय दूध का सेवन नहीं करना और शनिवार को 400 ग्राम काले उड़द जल प्रवाह अवश्य करने हैं शाम के समय। तो ये कार्य आप करें, इन कार्यों को करने से आपको अवश्य लाभ होगा और शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे। वर्षफल के उपाय, वर्षफल के समाप्ति पर स्टॉप कर दीजिएगा। लगन कुंडली के आजीवन फॉलो करने हैं, अपने वर्षफल के अनुसार चलिए, जीवन में अच्छी खासी ग्रोथ ले लेंगे। आपने काम के बारे में पूछा था कि गोल्ड, सोना, चांदी से संबंधित कार्य कर सकते हैं क्या, तो बिल्कुल कर सकते हैं, उससे आपको लाभ की प्राप्ति हो जाएगी। अपने उपाय अवश्य करते रहिए। तो आज हमने दो चार्ट लिए और एक टॉपिक लिया। नेक्स्ट वीडियो को भी इसी तरह से एक दो चार्ट लेंगे, तो आप प्रॉपर तरीके से ही मेंशन करें, अपना क्वेश्चन वगैरह उसमें जरूर मेंशन करें कमेंट सेक्शन में। साथ ही वीडियो को लाइक भी जरूर करें, सब्सक्राइब भी जरूर करें चैनल को, क्योंकि अभी हम आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंट तरीके से astrology के नए नए कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, जिससे आपको ये मज़ा आएगा कि astrology कितनी एक्यूरेटली काम करती है, चार्ट्स को अभी किस तरह से एनालाइज करना है। जब एग्जाम्पल और लेंगे तो आप समझ जाएंगे कि आप पर्टिकुलर एक एक साल को कैसे डिफाइन कर सकते हैं एडवांस में। अपने खुद की कुंडली को ही चेक कर लेना, आने वाले पचास साल की भविष्यवाणी करके रख लेना एक कॉपी में कि इस साल ये होगा, इस साल वो होगा, इस साल ये होगा, तो आप समझ जाएंगे कि काम सब कुछ उसके अकॉर्डिंग चलने वाला है। तो it's a very enjoyable concept, तो आपको मज़ा आने वाला है। साथ ही मेरा प्रयास सिर्फ ये है कि आप चीज़ों को समझ सकें, सीख सकें, ताकि खुद की और फैमिली रिलेटिव्स वगैरह सबके चार्ट्स को कंसिडर कर सकें। तो कुछ चार्ट लीजिए, उनको ये रूल मैच करके देखिए, कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपने कुछ रूल चेक किए, मैच हुए नहीं हुए, और साथ ही इन वीडियोस को आप दूसरों तक भी कोशिश कीजिए, ताकि ईश्वर ने astrology नाम की जो चीज़ दी है, जिससे आप चीज़ों को ठीक कर सकते हैं, उसका लाभ सभी लोगों को मिल सके, क्योंकि परेशानी तो सभी लोगों के जीवन में है। तो इस प्रकार तो दूर कर ही सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।